पंजाब केसरी में आप सबका स्वागत है। मैं हूं चंद्रशेखर धरनी। हरियाणा की कांग्रेस पार्टी ने अपना चुनावी घोषणा पत्र सात गारंटियां आज लॉन्च की है और दिल्ली के अंदर ये लॉन्चिंग हुई है। इसकी दूसरी किश्त जो है, दूसरा एजेंडा जो है, बाकी जो आठ गारंटियां और हैं वो जल्दी ही चंडीगढ़ में लॉन्च की जाएंगी। नेता प्रतिपक्ष भूपेंद्र सिंह हुड्डा, कांग्रेस के जो प्रदेशाध्यक्ष हैं उदय भान तथा राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष इस अवसर पर मौजूद रहे। Praveen Atre जो सीएम के मीडिया सलाहकार रहे हैं पहले और अब सारा बीजेपी का अगर कहा जाए मीडिया चुनाव प्रबंधन का सारा दायित्व यहाँ चंडीगढ़ में संभाल रहे हैं, चंडीगढ़ में मौजूद हैं, इनसे बातचीत करेंगे तथा चुनावी घोषणा पत्र पर रिएक्शंस भी लेंगे। प्रवीण जी, स्वागत है आपका।
धन्यवाद धरनी जी, बहुत बहुत धन्यवाद। आपके पंजाब केसरी के दर्शकों को मेरा प्रणाम।
प्रवीण जी, जिस प्रकार से ये चुनावी घोषणा पत्र आया, सबसे पहले मैं मीडिया की ही बात करूंगा आपसे कि मीडिया के लिए चुनावी वायदों में दो वायदे शुमार हैं, दो वायदे किए गए हैं।
देखिए, मैं देख रहा था कि कांग्रेस ने अपने घोषणा पत्र में मीडिया के बंधुओं के लिए एक तो ये वायदा किया कि वो पेंशन बढ़ाएंगे, दूसरा उन्होंने बात की कैशलेस की। देखिए, जहां तक कांग्रेस के वायदों की बात है, कांग्रेस के वायदे झूठ का पुलिंदा होते हैं। ये चीज आप पहले भी देख चुके हैं। जब 2005 में कांग्रेस की सरकार आई थी, उस वक्त भी मीडिया बंधुओं से लगातार इस तरह के वायदे भरोसा दिया जाता रहा भूपेंद्र सिंह हुड्डा के द्वारा कि हम आपकी पेंशन लगाएंगे। कई बैठकें हुई, कई मीटिंगें हुई मीडिया कर्मियों के साथ, लेकिन अंततः 2014 तक भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने अपने इस वायदे को पूरा नहीं किया। ये हम देख चुके हैं, क्योंकि कांग्रेस की सोच केवल एक है, झूठ बोलो, झूठा वायदा करो, वोट बटोरो और सत्ता हथिया लो। और कांग्रेस मीडिया कर्मियों के लिए कांग्रेस ने सत्ता में रहते कोई एक काम, आज ये कैशलेस की बात कर रहे हैं, जब ये 10 साल सत्ता में थे क्यों नहीं कैशलेस की सुविधा दे पाए? जब भारतीय जनता पार्टी की सरकार आती है, भारतीय जनता पार्टी पत्रकार बंधुओं को पेंशन देने की बात, पंद्रह हजार रुपए माहवार आज पेंशन मिल रही है पत्रकार बंधुओं को। पत्रकार बंधुओं के खिलाफ अगर कोई एफआईआर हो जाए तो उनकी पेंशन रुक जाएगी, एक ऐसा प्रावधान था, उसको तुरंत खत्म किया गया। इसके साथ साथ कैशलेस सुविधा पत्रकार साथियों को मिले। सरकार ने लगभग अपनी तरफ से पूरी तैयारी कर ली थी। केंद्र की एक एजेंसी से एक डाटा मांगा था, जिसकी वजह से कोड ऑफ कंडक्ट लग गया और वो चीज जो है बीच में रह गई। और लेकिन मैं ये बात बड़े आ, पूरे विश्वास से कह सकता हूं कि जब तीसरी बार भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनेगी तो पत्रकार साथियों को ये कैशलेस वाली सुविधा भी मिलेगी।
मीडिया के लिए अगर कहा जाए चुनावी घोषणाओं में जो घोषणा पत्र आते हैं ज़्यादातर कुछ रखा नहीं जाता।
2009 में जहां तक मेरी जानकारी है कि भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने ही रखा था कि मीडिया तथा अन्य लोगों के खिलाफ जिसके भी कोई मुकदमे पिछले दर्ज हुए हैं वो विड्रा होंगे, इस तरह की कई बातें थी। क्या आपके संज्ञान में है या जेजेपी ने अपने चुनावी घोषणा पत्र 2019 में कुछ वायदे किए थे?
कांग्रेस ने 2009 में मीडिया कर्मियों से वायदा किया था कि अगर जो मुकदमे दर्ज है वापस होंगे, और तो और उन्होंने किसान नेताओं से भी यह वायदा किया था कि किसानों के खिलाफ जो मुकदमे दर्ज है उनको वापस लिया जाएगा, लेकिन कोई वायदा पूरा नहीं किया, क्योंकि कांग्रेस की सोच ऐसी है। धरनी जी, आप देखिए, कांग्रेस के घोषणा पत्र पे अगर आप नजर डालेंगे ना तो आपको बड़ा हास्यास्पद घोषणा पत्र नजर आएगा। ये कांग्रेस ये वायदा कर रही है कि हम हरियाणा में पांच सौ रुपए का गैस सिलेंडर देंगे, जबकि मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी पहले ही पांच सौ रुपए का गैस सिलेंडर दे चुके हैं। एक अगस्त से वो योजना लागू हो चुकी है और एक अगस्त से लेके पंद्रह अगस्त तक जिन लोगों को पांच सौ रुपए का गैस सिलेंडर मिला उनकी सब्सिडी उनके खाते में भी ट्रांसफर हो चुकी है। मतलब जो काम हरियाणा सरकार कर रही है उसका वायदा कांग्रेस अपने घोषणा पत्र में कर रही है।
मुझे एक, एक अंतर बताइए केवल। आप कह रहे हैं कि सरकार कैशलेस पत्रकारों के लिए देने जा रही थी, लेकिन कोई टेक्निकली वजह से लटकती रही। अब कांग्रेस कह रही है पत्रकारों को कैशलेस सुविधा, हेल्थ सुविधा मिलेगी, यानी वो एक पत्रकार तक सीमित है। क्या आप पत्रकारों के परिवारों तक देंगे या पूरे परिवार को होगी जैसे सरकारी कर्मचारी की होती है, या क्या उसमें गैप है या नहीं है कुछ?
नहीं नहीं, ऐसा होता है कि जब स्वास्थ्य सुविधाओं से संबंधित कोई भी लाभ मिलता है तो पूरे परिवार को मिलता है। ये कांग्रेस तो जो पिक एंड चूज कर रही है, कांग्रेस की पिक एंड चूज की सोच ही ये बताती है कि कांग्रेस केवल धोखा कर रही है, वायदा नहीं कर रही है, धोखा कर रही है। क्योंकि चाहे हम आयुष्मान भारत कार्ड योजना की बात करें, जब वो सुविधा की मिलती है पूरे परिवार को मिलती है, कर्मचारियों को कैशलेस की सुविधा मिलती है तो पूरे परिवार को मिलती है, और हमने भी पत्रकार के पूरे परिवार को कैशलेस की सुविधा मिले ये हमने योजना बनाई थी। लेकिन कांग्रेस अगर आज ये कहती है कि हम तो केवल पत्रकार को देंगे, परिवार को नहीं देंगे, तो इससे पता नहीं लगता कांग्रेस की सोच कैसी है।
तो अत्रे जी, इसके अलावा अगर चर्चा की जाए, पूरे घोषणा पत्र में चुनावी जो सात आज गारंटियां दी गई हैं, तो गारंटी शब्द तो खैर जहां से शुरू हुआ सभी जानते हैं, लेकिन आपसे ये पूछना चाहूंगा कि अन्य चीजों में आप क्या देख रहे हैं?
देखिए, मैं वही कह रहा था कि कांग्रेस का घोषणा पत्र झूठ का पुलिंदा है। आप कांग्रेस का 2005 का घोषणा पत्र उठा लीजिए, 2009 वाला उठा लीजिए, सत्ता में रहते हुए कांग्रेस ने अपने वायदे पूरे नहीं किए। और अगर ताजा उदाहरण आपको दूं, कांग्रेस हरियाणा के घोषणा पत्र में यह कह रही है कि हम महिलाओं को 2000 रुपए देंगे, यही वायदा तो हिमाचल में किया था। दो साल हो गए सत्ता में आए हुए हिमाचल में, क्यों नहीं दिया महिलाओं को 2000 रुपया? कांग्रेस ने हिमाचल में यह वायदा किया था कि हम कर्मचारियों को ओपीएस देंगे, अरे ओपीएस तो दूर की बात, उनको तनख्वाह नहीं मिल रही।
क्या आपके पास बीजेपी का आपने 2014 2019 का घोषणा पत्र अंकलित किया है या उसको सर्च करने की कोशिश की है, या कोई डाटा है आपके पास, उसमें से कितनी घोषणाएं पूरी हुई 10 साल में?
हमने 2000 जो 19 का घोषणा पत्र है उसके अंदर दो सौ पैंसठ वायदे जनता से किए थे और हमने हूबहू उस घोषणा पत्र को धरातल पे उतारा। ये अंतर है भारतीय जनता पार्टी में और कांग्रेस में।
मैं एक और बात आपको कहने वाला था कि कांग्रेस के इस झूठ के बहुत से नमूने हैं। कांग्रेस ने जिस तरह से झूठ बोल के वोट हथियाने की परंपरा शुरू की, उसका उदाहरण हमारे हरियाणा की जनता के सामने हिमाचल का है, कर्नाटका का है, तेलंगाना का है। जो वायदे इन्होंने कर्नाटका में किए आज तक पूरे नहीं किए। वायदे तो बहुत दूर की बात है पूरे करना, अब तो वहां के उप मुख्यमंत्री को यह तक कहना पड़ गया कि हमारे पास तो धन ही नहीं है विकास कार्यों के लिए। हिमाचल के अंदर जिस तरह से इन्होंने वायदा किया था कि दो लाख नौकरियां हर साल देंगे, और यह वायदा प्रियंका गांधी ने अपने भाषण में किया था, लेकिन बाद में मुख्य, जो मुख्यमंत्री हैं सुखविंदर सुक्खू जी, वो एक चैनल के इंटरव्यू में स्पष्ट तौर पे मुकर जाते हैं। वो कहते हैं कि साहब देखो, हमने नौकरियां देने का वायदा नहीं किया था। जो सर, पार्टी ये कहती है दो लाख नौकरियां देंगी, उसने दो साल में नौकरी का एक इश्तेहार तक नहीं निकाला हिमाचल में। तो आप समझ सकते हैं कि किस तरह की सोच जो है कांग्रेस की है। हरियाणा के अंदर अब ये कहते हैं कि ये बिल्कुल हूबहू वही बात है जैसे इन्होंने लोकसभा चुनाव में कहा था कि महिलाओं के खाते में पचासी सौ रुपए खटाखट खटाखट आ जाएंगे। महिलाएं आज तक इंतजार कर रही हैं, कोई एक रुपया दिया हो इन्होंने।
तो इस बार कांग्रेस ने आपको जो सात गारंटियां दी उनमें महिलाओं के लिए क्या देखते हैं आप?
दो हजार रुपए देने का वायदा किया, मैं बता तो रहा हूं, यही वायदा हिमाचल में किया था, आज तक एक रुपया नहीं दिया। यही वायदा ये आज हरियाणा में कर रहे हैं। तो आप समझ सकते हैं जिस पार्टी ने हिमाचल में एक रुपया नहीं दिया दो हजार रुपए की बात कह के, कर्नाटका में एक रुपया नहीं दिया दो हजार रुपए की बात कह के, वो हरियाणा में क्या देंगे? क्योंकि उनकी सोच है झूठ बोल के वोट हथियाओ किसी तरह। लेकिन हरियाणा की जनता बहुत जागरूक है। अरे
मैं एक सवाल इसके अलावा लूंगा कि कांग्रेस के इन गारंटियों का आप जीटी रोड बेल्ट या पूरे हरियाणा के बाईस जिलों में क्या असर देखते हैं?
कोई असर नहीं, क्योंकि कांग्रेस के इतिहास को, कांग्रेस की सोच को, कांग्रेस के विचार को हरियाणा की जनता ने आज ही देख लिया। अरे भाई, इनकी पहली गारंटी तो एनआईटी फरीदाबाद से विधायक नीरज शर्मा ने दे दी। नीरज शर्मा ने खुलेआम गारंटी दी है कि हम योग्यता के हिसाब से नौकरी नहीं देंगे, क्योंकि मेरिट हमें समझ नहीं आती। वो कहते हैं कि हुड्डा साहब ने दो लाख नौकरियों का वायदा किया है और भाई हम तो पचास वोट पे एक नौकरी देंगे। मतलब जो पर्ची खर्ची नौकरियों की बंदरबांट भ्रष्टाचार दो हज़ार चौदह से पहले होता था, कांग्रेस उसको दोबारा वापस लाने का मंसूबा पाले हुए है। ये तो पहली गारंटी है। दूसरी गारंटी दे दी शमशेर सिंह गोगी ने, असम से विधायक है। उन्होंने खुलेआम ये बात कही है कि जी सत्ता हमारी आ गई तो पहले तो अपना घर भरेंगे, फिर रिश्तेदारों का घर भरेंगे। मतलब साफ मंशा है कि अगर सत्ता इनके काबू आ गई तो ये लूट मचाएंगे, जैसी लूट इन्होंने दो हज़ार चौदह से पहले मचाई हुई थी।
सर, आप नीरज शर्मा के बयानों का जिक्र खुद किया आपने, तो वो तो अपने बयानों के बाद में एक बयान और जारी कर चुके हैं कि ये बीजेपी के IT cell की मेहरबानी है।
वीडियो सामने है आपके, वीडियो को आप देख सकते हैं। आपके चैनल के पास एक्सपर्ट की टीम है जो ये बात का पता लगा सकती है कि ये डॉक्टर्ड वीडियो है या असली वीडियो है। आप चेक कर लीजिए।
सच्चाई ये है कि नीरज शर्मा के मुंह से कांग्रेस की सच्चाई सामने आ गई और जैसी कांग्रेस की सच्चाई सामने आ गई, प्रदेश के युवा को पता लगा कि ये तो आपकी नौकरियों पे डाका डालने वाले हैं। मैं तो आपके जरिए धरनी जी प्रदेश के यूथ को, प्रदेश की जनता को अपील करूंगा कि बचो इन लुटेरों से। ये लुटेरे खुलेआम अपनी मंशा का इजहार कर रहे हैं। अगर कहीं गलती से आपने गलती कर दी और हाथ सत्ता आ गई तो ये गरीब, शोषित, वंचित समाज के बच्चों के हक पे डाका डालेंगे, जैसे नीरज शर्मा कह रहा है। गोगी जी जैसे कह रहे हैं कि पहले अपने घर भरेंगे फिर रिश्तेदारों के भरेंगे, ये लोग आपके संसाधनों पे डाका डालेंगे, इस हरियाणा के अंदर लूट मचाएंगे जैसी लूट इन्होंने 2014 से पहले मचाई थी। जनता को इस बात को समझना है और मैं तो अपील करता हूं जनता से कि कांग्रेस की सोच को समझे और इनको इनकी असली जगह दिखाए।
धन्यवाद। तो ये है Praveen Atre. देखिए, कांग्रेस के घोषणा पत्र पर जो टिप्पणियां हैं इनकी, जो इनकी राय है, जो इनका रिसर्च वर्क है, वह हम जनता तक सीधा पहुंचा रहे हैं। कैमरामैन संजय सिंह के साथ चंद्रशेखर धरनी, पंजाब केसरी टीवी, चंडीगढ़।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। धन्यवाद।